नमस्कार दोस्तों आप दिखें ने NDC News मैं हूँ आपके साथ अरिछना कौशल जो आपके लिए लेकर आती है हर बार कुछ चटपड़ी और स्पेशल स्टोरी तो दोस्तों आज आपके लिए क्या है स्पेशल आईए देखते हैं सरकार ने लोगों की निजात को ध्यान में रखते हुए वाटसेप से एक नया फीचर लाने का निर्देश दिया है मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इस ताजा निर्देश में कहा गया है कि वाटसेप यूजर को किसी भी ग्रूप में एड करने से पहले उनकी इजासत लेनी जरूरी होनी चाहिए दरसल पिछले दिनों कुछ सरकारी एजन्सियों को यूजर से लगातार शिकायती मिल रही थी कई बार उनकी मर्जी के खिलाफ वाटसेप ग्रूप में जोड दिया जा रहा है एक विरिष्ट सरकारी अधिकारी ने बताया कि इलेक्ट्रोनिक्स और आईटी मंत्राले ने इस बारे में कई एजन्सियों से राय ली जिसके बाद इस मामले पर मैसेजिंग प्लैटफॉर्म वाटसेप से बात करने का फैसला लिया गया हाना कि कई बार ऐसा देखा गया कि यूजर के दो बार ग्रूप छोड़ने के बाद भी कोई दूसरा एड्मिन उसे वापस उस ग्रूप में जोड लेता है इतना ही नहीं यूजर दूसरे एड्मिन को से वापस ग्रूप में जोने के साथ ही नंबर से बनाए गए नए ग्रूप में एड करने का प्रयास भी किया जाता है ऐसे अभ्यासों के लिए मेठी ने वाटसेप की भले ही सराना की है हाना की साथ ही लिखा है कि सिर्फ ये उपाए प्रयाप्त नहीं है इसलिए मंतराले ने फिर से वाटसेप को ऐसी सुविधा पेश करने के लिए कहा जहां किसी भी ग्रूप में यूजर को जोडने से पहले उसकी सहमती जरूरी हो फिलाल इस बात पर वाटसेप की जवाब का इंतजार किया जा रहा है दरसल केंदर सिलकार वाटसेप पर भेजे जाने वाले मैसेज कुले कर काफी स्तर्फता बरत रही है हाल ही में पांच राज्जियों में विधान सबाचुनाओं के दुराल वाट स्टोरी पसंद आई तो हमारी स्टोरी को लाइक, शेर, कमेंट करना ना भूले और हमारे चैनल को करिए सब्सक्राइब